विश्व इस समय सबसे बड़े महासंकट कोरोना से मुकाबला कर रहा है। दुनिया के तमाम देश कोरोना की वैक्सीन बनाने में लगे हुए हैं और जल्द से जल्द इसका वैक्सीन बनाने की तैयारी की जा रही है ताकि इस बीमारी से निजात पाया जा सके। लेकिन किसी भी मर्ज का इलाज इतना आसान नहीं होता। वहीं दूसरी ओर सोशल मीडिया पर तो जैसे कोरोना की दवाइयों की भरमार छाई हुई है। हर कोई कह रहा है कि किसी चीज़ से कोरोना ख़त्म होगा, उस चीज़ से कोरोना ख़त्म होगा, सभी अपने अपने तर्क वितर्क लगा रहे हैं। लेकिन कौन सा तर्क कितना सही है, उसका पता लगाना बहुत ज़रूरी है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक मैसेज वायरल हो रहा है और उस मैसेज में क्या लिखा है? उस मैसेज में लिखा है कि Israel में नींबू और baking soda का घोल पीने से कोरोना के मामले कम हो रहे हैं। लेकिन आप सोचिए कि अगर सिर्फ baking soda और नींबू कोरोना का इलाज होता तो क्या ये जो तमाम देशों के वैज्ञानिक हैं, डॉक्टर हैं, क्या ये आम जनता को राहत देने के लिए इसका उपाय कहने को नहीं करते, इसका उपाय करने को नहीं कहते? लेकिन सोशल मीडिया है साहब, जिसका जो जी बन पड़ता है वो करता है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक पर्चा वायरल हो रहा है। इस पर्चे में इस बात का दावा किया जा रहा है कि नोवल कोरोना वायरस की वजह से Israel में अब तक एक भी मौत नहीं हुई है और मौत ना होने की वजह है एक दवा जो कोरोना का इलाज कर रही है। पर्चे में इस दवा को बनाने का तरीका भी लिखा हुआ है। इसमें लिखा है कि नींबू यानी कि बायोकार्बोनेट, इसे गर्म baking soda में मिलाकर पीने से ये शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को क्षारीय बना देता है और कोरोना वायरस को कमज़ोर कर देता है। और Israel वाले इस वायरस से इसलिए परेशान नहीं है क्योंकि वो सभी लोग गर्म पानी में नींबू और baking soda मिलाकर पीते हैं। और इस पर्चे में कोरोना वायरस का इलाज नींबू और baking soda मिला गर्म पानी बता दिया गया है। पर्चे में ये भी लिखा हुआ है कि मैंने इसे सब जगह शेयर कर दिया है, आप भी इसे अपने परिवारजनों और मित्रों के साथ शेयर कीजिए। हम मानते हैं कि नींबू में कई औषधीय गुण होते हैं, कई सारी चीज़ें नींबू में, कई सारी चीज़ों में नींबू फ़ायदेमंद भी होता है। लेकिन ये बात कि Israel में एक भी कोरोना पीड़ित व्यक्ति की मौत नहीं होना, ये थोड़ी सी सही नहीं लगी। लेकिन अगर सरकारी आंकड़ों में जाएं तो एक महिला का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव निकला था और ये पहला मामला था।
वहीं मौत की बात करें तो Israel में 88 साल के एक व्यक्ति की मौत हुई, जिसका नाम होलोकास्ट सर्वाइवर था। और इस बात की जानकारी इजरायली अखबार हारेट्ज ने अपनी एक खबर में दी थी। वहीं अब तक के आंकड़ों की बात की जाए तो रिपोर्ट्स के मुताबिक Israel में अब तक कोरोना की वजह से दो सौ अट्ठावन लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं 16,000 से ज़्यादा लोग इस वायरस से संक्रमित बताए जा रहे हैं। वहीं बात रही नींबू और baking soda की, तो अभी इसको लेकर कोई वैज्ञानिक तथ्य सामने नहीं आया है कि ये कोरोना का इलाज हो सकता है। जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना की वैक्सीन बनाने के भरसक प्रयास किए जा रहे हैं। देश और दुनिया के तमाम वैज्ञानिक इस समय सिर्फ और सिर्फ कोरोना वैक्सीन बनाने में जुटे हुए हैं, लेकिन अब तक इसका वैक्सीन बनकर तैयार नहीं हुआ है। ऐसे में नींबू में baking soda मिलाकर, गर्म पानी मिलाकर कोरोना का इलाज कैसे हो सकता है, ये ज़रा सोचने वाली बात है। बहरहाल तो हमारे पास कोरोना से बचने का एक ही इलाज है, वो है मुंह पर मास्क लगाना, समय-समय पर हाथ धोते रहना, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखना और सबसे बड़ा उपाय है कि जितना हो सके अपने घरों में रहना। और हाँ, कोरोना से दूर रहने के साथ-साथ जरा इन अफवाहों से भी दूर रहिए, अच्छा रहेगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.